Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करते हैं आप लोग भी अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। <clears throat> आज हम बात करेंगे Cyanosis के बारे में, यानी नील रोग के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। नील रोग अक्सर खून में ऑक्सीजन की कमी हो जाने के कारण पैदा होता है। ये रोग तीन प्रकार के होते हैं। पहला, केंद्रीय Cyanosis, नाखून, होंठ और जीभ का नीला हो जाना जो खून में ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है। इसके कारण इस प्रकार का Cyanosis रोग फेफड़ों के काम ना कर पाने के कारण सांस में रुकावट आना, दिल के रोगों के कारण, टी बी रोग के कारण, पुराना फुफ्फुस रोग, तंदु पैदा हो जाना, खून में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाना, बहुत सारे इसके कारण हो सकते हैं। दूसरा है पेरिफेरल Cyanosis. रोगी स्त्री के नाखून और होंठ नीले पड़ जाते हैं, लेकिन उसकी जीभ गुलाबी ही रहती है। इसके कारण इस तरह का Cyanosis किसी तरह का सदमा लग जाने के कारण, बहुत ज़्यादा ठंड लगने की वजह से, दिल के रोग होने के कारण हो जाता है। ये रोग शरीर में खून का बहाव धीरे होने के कारण से भी होता है। तीसरा है मिश्रित। इस अवस्था में केंद्रीय और पेरिफेरल दोनों ही की तरह Cyanosis की लक्षण शामिल होते हैं। इसके कारण है इस तरह का Cyanosis दिल का दौरा पड़ने के कारण, दिल की दिकपाटी रोग और कपाट रोग के कारण होता है। Cyanosis रोग के लक्षणों में बच्चा रोते रोते नीला पड़ जाता है। रोगी के नाखून, होंठ और जीभ पूरी तरह से नीली हो जाती है। इसके अलावा सांस का फूलना, दूसरे रोगों के कारण पैदा हुआ Cyanosis, पैरों में ठंडक या गर्मी पहुंचाना या सिर में चक्कर आना जैसे लक्षण भी प्रकट हो जाते हैं।
आइए अब जानते हैं इसकी जानकारी के बारे में। अगर Cyanosis रोगी का शरीर या दूसरे अंग नीले पड़ जाते हैं तो उसे तुरंत ही Doctor से मिलना चाहिए। अगर रोगी के घर में या आसपास ऑक्सीजन मशीन ना हो तो उसे तुरंत ही रोगी को लगा देना चाहिए, नहीं तो रोगी को खुली हवा में ले जाना चाहिए। रोगी की त्वचा को गर्म रखने की कोशिश करनी चाहिए या उसे गर्मी देनी चाहिए। इससे शरीर का रक्त संचार तेज हो जाता है। अगर रोगी के कारण बच्चा रोते रहता है तो तुरंत Doctor से मिलना चाहिए। अगर रोगी के घर में या आसपास ऑक्सीजन मशीन ना हो तो उसे तुरंत ही रोगी को लगा देना चाहिए या खुली हवा में ले जाना चाहिए। रोगी की त्वचा को गर्म कर रखने की कोशिश करनी चाहिए या उसे गर्मी देना चाहिए। इससे शरीर का रक्त संचार तेज हो जाता है। अगर रोगी के कारण बच्चा रोता रहता है और चुप नहीं होता है तो उसे खुली हवा में ले जाना चाहिए। उसको ज़्यादा टाइट कपड़े नहीं पहनाना चाहिए तथा गले के पास के कपड़ों को ढीला कर देना चाहिए।
ज़्यादा ही इफ़ेक्टिव है। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।